अस्सलाम वालेकुम पीपल, मेरा नाम Abdul Samad है and we are learning today database. अच्छा जी, सबसे पहले सवाल उठता है कि सर डेटाबेस है क्या? बेटा डेटाबेस के साथ अगर मैं लिखना चाहूँ तो मैं कुछ इस तरीके से उसको डिफाइन करूंगा कि it is a structured collection of data, a structured collection of data in rows and columns to extract needful information. Sir क्या इसकी डेफिनेशन में ये जो टू एक्सट्रैक्ट नीडफुल इंफॉर्मेशन है, ये चीज बेटा ये चीज लिखी हुई एक्स्ट्रा है, आप चाहो तो लिख लो, लेकिन यहां तक पूरा इसको डिफाइन किया जा सकता है। ठीक है, हो क्या रहा है, एक स्ट्रक्चर्ड कलेक्शन है। स्ट्रक्चर्ड कलेक्शन क्या होती है? स्ट्रक्चर्ड कलेक्शन होती है बेटा जिसके अंदर एक ऐसी कलेक्शन डेटा की जिसके अंदर कोई फॉर्मेशन हो, कोई फॉर्मेशन हमें दिख रही हो। वो फॉर्मेशन किस एतबार से हमने शो की है? वो फॉर्मेशन जो यहाँ पे हमारे पास शो हो रही है वो रोज और कॉलम्स की शक्ल में शो हो रही है। ठीक है, रोज और कॉलम की शक्ल में शो हो रही है। अब एक काम करता हूं, मैं तुम्हारे लिए एक, एक टेबल बनाता हूं जिसके अंदर मैंने छोटा सा एक टेबल बनाया है, तीन इसके अंदर मैंने कॉलम्स रख दिए हैं और तीन रोज भी रख दी हैं। तो लेट्स सी इसके अंदर हम लोग कितने अच्छे अंदाज में इसको समझ पाते हैं। यहाँ पे रखा इसको, और क्योंकि ये कुछ ज़्यादा ही मुन्ना है और वन नोट में पढ़ाना एक अलग कारकर्दगी है, मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ी कारस्तानी है, बहुत मुश्किल हो जाता है यार इसमें पढ़ाना। ओके, तो हम लोग शुरू करते हैं। इस टेबल का मैंने एक नाम रखा, ठीक है, फॉर एग्जांपल इस टेबल का नाम रखा मैंने स्कूल स्टूडेंट्स। अब स्कूल स्टूडेंट्स इसका नाम हो गया, और यहां पर अंदर मैंने इसके अंदर चीजें डालना शुरू की। तो पहली चीज जो मैंने डाली है इसके अंदर वो है रोल नंबर, रोल नंबर, फिर है नेम, फिर है एज फॉर एग्जांपल। अब मैंने इसके अंदर स्टूडेंट्स के नाम लिखना शुरू कर दिया। सबसे पहले एक स्टूडेंट आया, उसका रोल नंबर था जीरो वन, उसका नाम है अब्दुस, उसकी एज है फॉर एग्जांपल सिक्सटीन। फिर सेकंड स्टूडेंट आया, उसका नाम जो है, उसका नाम जो है वो है Abdul Samad, okay, और इसकी एज है 16। अब एक बात समझेंगे, यहाँ पर हमारे पास दो तरीके से चीजें लिखी हुई आ रही हैं। पहली बात जो आ रही है आपके पास वो इस फॉर्मेट में आ रही है, जो स्ट्रेट चल रहे हैं, ठीक है, ऊपर से लेके नीचे की तरफ रन कर रहा है ये डेटा, ठीक है। अब ये क्या चीज है इसके ऊपर अभी बात कर लेते हैं। ये जो है आपके हो गया कॉलम, और इसको हम लोग फील्ड कह रहे होते हैं। जो भी कॉलम है उसको हम फील्ड के नाम से पुकार रहे होंगे। दूसरी चीज जो आपके पास आ रही होती है वो है कुछ इस एतबार से, ठीक है। अगर कोई चीज इस एतबार से आपके सामने आ रही है तो हम लोग इसको जो है वो रो कह रहे होंगे और इसका नाम होगा रिकॉर्ड या रिकॉर्ड, ठीक है। हमने ये दो नाम दे दिए, बहुत आसानी से बात समझ आ गई होंगी, I hope so. अभी हमारे पास इस एग्जाम्पल में फील्ड्स कितनी है? फील्ड्स जो हैं वो तीन है और हमारे पास जो रिकॉर्ड्स हैं वो हैं दो। यहां तक बात क्लियर हो गई? ठीक है जी, I hope यहां तक बात क्लियर हो चुकी है और मैं आगे बढ़ रहा हूं। भाई आगे बढ़ते हैं और ये समझते हैं कि इसकी टाइप्स क्या हैं। आपके पास डेटाबेस की दो टाइप्स आ रही हैं, two types of database. Sir ये टू टाइप्स आपने बोल तो दी हैं, लेकिन किसकी बेसिस पर? मतलब जब भी कोई बंदा आपसे बोले कि दो टाइप्स बन रही हैं तो आपका सबसे पहला सवाल होना चाहिए कि कोई भी कैटेगरी अगर किसी भी चीज की बन रही है तो उसके पीछे क्या रीजन है। तो यहां पर जो हमने कैटेगरी बनाई है, यहां पे जो हम लोग कैटेगरी बना रहे हैं, उसकी कैटेगरी की जो बेसिस रखी जा रही है वो है नंबर ऑफ टेबल्स पर। नंबर ऑफ टेबल्स, टेबल्स क्या आते हैं? अभी जो हम लोग ने पीछे बात की थी उसके अंदर आपके पास ये जैसे स्कूल स्टूडेंट था, ये एक टेबल था, ये एक क्या था? टेबल था। तो आपके पास इस बेसिस पे दो तरह के डेटाबेस आ जाते हैं। सर दो तरह के किस तरीके से और उनके नाम क्या होते हैं? The first one is your single table database, single table database, and the second type is your relational database. दो डेटाबेस आ गया, एक आ गया सिंगल टेबल, एक आ गया रिलेशनल। सिंगल टेबल को आप ओ लेवल्स में पढ़ रहे होंगे और रिलेशनल टेबल डेटाबेस को आप यहां नहीं पढ़ेंगे, ये आपके ए लेवल्स में आएगा।
ये आपके olevels में आ जाएगा। क्लियर हो गया? आगे बढ़ जाते हैं। सर इन दोनों में फर्क क्या है? बेटा सिंगल टेबल में एक टेबल आ रहा होगा और रिलेशनल टेबल में आपके पास एक या एक से ज्यादा टेबल्स आ रहे होंगे। सर ये चीज प्लीज लिख दीजिए। ठीक है जी, यहां लिख देते हैं वन टेबल और इस तरफ लिख देते हैं वन और मोर देन वन टेबल। ठीक है जी, यहां तक बात समझ आ गई है। अगली बात समझ लेंगे कि एडवांटेजेस क्या हैं इसके। हमारे पास डेटाबेस के जो हम एडवांटेजेस पढ़ रहे होंगे वो, रुक जाए मैं तेजी से इसको लिख लूं, एडवांटेजेस, ताकि हम फिर सुकून से अपनी एडवांटेजेस के टॉपिक पे सुकून से तज़किरा कर सकें जी। So the first advantage that I am going to be writing over here is reduced data redundancy. Reduced data redundancy. मतलब अब आपके पास जो भी डेटा डाला जा रहा है वो एक से ज्यादा दफा अपीयर नहीं कर रहा होगा। सर कहना क्या चाह रहे हैं? फॉर एग्जाम्पल अभी अगर मैं ऊपर चलूं वापस तो भाई जो हमने अभी डेटाबेस पे बात की थी और मैंने एक आपको एक एग्जांपल यहाँ पे शो की हुई है। अब देखो दो ऑपरेटर्स बैठे हुए हैं, ये दोनों बैठ करके एक स्टूडेंट्स को इस डेटाबेस में इंसर्ट कर रहे हैं, सही है, स्टूडेंट्स का पूरा डेटा डाल रहे हैं। अब क्या हो रहा है, एक, एक ऑपरेटर ने डाला जीरो वन अब्दुस सिक्सटीन, एंटर कर दिया। दूसरे वाले ऑपरेटर के सामने ऑटोमेटिकली ये चीज अपीयर होने लग जाएगी। तो अब वो जो है ये सेम टेब, सेम डेटा जो है वो नहीं डालेगा वापस से, तो डेटा रिडंडेंट नहीं हो रहा। बात क्लियर हो रही है? तो जितनी दफा रिक्वायर्ड है उतना ही आ रहा है और उतनी दफा ही लिखा हुआ है, मतलब एक दफा लिखा हुआ है। इसको मैं एक तरीके से डेटा कंसिस्टेंट है इससे लिंक कर सकता हूं एक तरीके से। सेकंड पॉइंट जो आपके पास आ रहा है वो है कि डेटा एक्सेस लेवल्स बना सकते हो आप। सर ये डेटा एक्सेस लेवल्स का मतलब क्या है? डेटा जल्दी से मैं लिख देता हूं, data access levels could be defined. अब सवाल उठता है कि सर ये है क्या भला, ये जो आपने लिख दिया है एकदम। बेटा if you have a database, for example, for example, if you have a database over here.
अब इस डेटाबेस को मैं एक कंपनी में ऑपरेट कर रहा हूँ, इस डेटाबेस को सब लोग एक्सेस कर सकते हैं एक कंपनी में, लेकिन कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी होगी जो कि मैं कुछ पर्टिकुलर लोगों के लिए अलाउ नहीं करूँगा कि वो इस चीज को एक्सेस करें। फॉर एग्जाम्पल, इसकी, इसके अंदर एक पोर्शन ये रहा और एक पोर्शन ये रहा। अब मैंने कहा ये वाला जो है पोर्शन ये अकाउंट्स डिपार्टमेंट के लिए, ठीक है, और ये वाला portion as well as this portion, ये दोनों सीईओ के लिए अवेलेबल है। अब अकाउंट्स डिपार्टमेंट वाला अगर इस जगह को एक्सेस करने की कोशिश करेगा तो वो एक्सेस नहीं कर सकता। तो डेटा एक्सेस के लेवल्स बन गए। हमने ये डिफाइन कर दिया कि कौन किस वक्त कौन सा डेटा एक्सेस कर सकता है और कौन नहीं कर सकता। तो ये चीज हमारे लिए आसान हो जाती है। इस चीज को मैं मिटा रहा हूँ यहाँ से, अपने पास अपने नोट्स में बना लीजिएगा प्लीज। फिर थर्ड पॉइंट उठता है। थर्ड पॉइंट क्या है कि डेटा की सिक्योरिटी बढ़ जाती है और integrity, data greater data security and integrity. सवाल उठता है कि सर ये इंटेग्रिटी का जो आपने वर्ड यूज किया है, what does this mean? ये जो इंटेग्रिटी का वर्ड यूज हुआ है, सिक्योरिटी तो बात समझ आ रही है फिर भी थोड़ी बहुत, लेकिन इंटेग्रिटी कैसे आएगी? सिक्योरिटी तो मैं पासवर्ड लगा के आ जा ले आऊँगा बेटा। इंटेग्रिटी का मतलब होता है कि your data is accurate, सही है, और कंप्लीट है और ये कंसिस्टेंट है। तो डेटा एक जो, um, इनपुट किया गया है वो एकदम एक्यूरेट है, सही है, वो कंप्लीट है और वो कंसिस्टेंट है। सारी जगहें जितनी भी हमें इंफॉर्मेशन चाहिए थी किसी भी इंसान के बारे में, उसका जो डेटा है वो हम लोग ने कंप्लीट रखा हुआ है, एक्यूरेट रखा हुआ है to the best of our knowledge, and वो कंसिस्टेंट है, मतलब हर इंसान के सामने एग्जैक्टली सेम डेटा शो हो रहा है। क्लियर है? अब हम लोग फोर्थ पॉइंट पर चलते हैं। फोर्थ पॉइंट ये है कि डेटा की entry, data entry comma storage, या मैंने एंट्री कैपिटल से लिख दिया, कोई मेरा मजाक ना उड़ाने बैठ जाए यहाँ पे, तो होता है यार, तेजी में पढ़ा रहे ना। और retrieval requires Low cost. तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि आपने जो भी डेटा एंटर किया है या तो स्टोर किया है या फिर उस डेटा को वापस से लेकर के आ रहे हैं अपने पास, इसकी कॉस्ट गिर गई है। सर कैसे? Now at first you used to have clerks, सही है, previously you used to have clerks, ठीक है, जो कि एक कॉपी में नोट डाउन कर रहे थे। अब आपको बहुत सारा डेटा आ गया तो आपको बहुत सारे लोग चाहिए और लिखने में टाइम लग रहा होता है, राइट। अब आपने सिर्फ टाइप करना है और आपने उसको, अ, चढ़ा दिया है अपने पास सिस्टम पे, right. So what is happening, आपके पास लोग आपने कम से कम रख लिए, क्लियर है। अब दो लोग मिलकर के दस लोगों का काम आराम से कर रहे हैं, ठीक। स्टोरेज, स्टोरेज में क्या हो रहा है कि पहले आपके पास बुक्स थी, आपको एक पूरी जगह, एक वार्डरोब लेना पड़ रहा था, एक कमरा लेना पड़ रहा था जहां पे आप बुक्स रख रहे थे। But now what you need to do is like each and everything is online, तो आपको टेंशन ही नहीं है, ठीक। तो वो कमरे की जगह, वो वार्डरोब की जगह बच गई आपकी। थर्ड थिंग is retrieval. अगर आप डेटा को एंट्री करना आपके लिए आसानी हो रही है, स्टोर करना आसान हो रहा है, तो रिट्रीव करना भी आसान हो रहा है। कैसे सर? पहले अगर मुझे एक डेटा चाहिए होता था तो मुझे पूरे सारे डेटा को देखना पड़ता था manually. Now the computer is going to do that particular task for me. तो अब डेटा को रिट्रीव करना भी बहुत आसान हो चुका है, ठीक। यहां पे हम लोग अपने इस लेक्चर को डन करते हैं और अगले लेक्चर में हम लोग मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।